हेलो बच्चों, आज मैं आपको कक्षा सातवीं, जिसका विषय है गणित, इसकी वर्कशीट नंबर थर्टी सेवन कराऊँगी, जिसकी डेट है मेरे पास टेंथ दिसंबर टू थाउजेंड ट्वेंटी वन। तो आज की वर्कशीट में हम क्या करने वाले हैं? आज की वर्कशीट में हम रचना करना सीखने वाले हैं, जो समांतर रेखाएँ होती है कि उनकी रचना की कैसे जाती है। तो देखो लिखा है यहाँ पर, एक दी हुई रेखा से के समांतर उस बिंदु से होकर रेखा खींचना जो उस रेखा पर स्थित नहीं है। तो आपको क्या करनी है, एक रेखा आपको दी गई होगी, उसके समांतर आपको एक और रेखा बनानी है, लेकिन बनानी उस बिंदु से है जो उस रेखा पे स्थित ही नहीं है, मतलब उस रेखा पे नहीं है, वो बिंदु कहीं और है, ठीक है। तो वो रचने के आपके यहाँ पर देखो, यहाँ पर आपको कुछ स्टेप्स दे रखे हैं कि किस तरीके से आपको इसकी रचना करनी है, ठीक है ना। स्टेप बाय स्टेप हम इसको समझते हैं कि कैसे आप दो समांतर रेखाएँ बना सकते हो। तो देखो, सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको एक रेखा बनानी है एल। आपकी मर्जी है, आप कितने भी माप की बना सकते हो, ठीक है, बट बनाना आप स्केल से। तो यहाँ पर मैंने एक रेखा बना दी, ये एल, इसको नाम दे दिया एल। दोनों साइड एरो लगाया क्योंकि हम इसे दोनों दिशा में बढ़ा सकते हैं। अब आपको फिर क्या करना है, एल बनाने के बाद कहीं पर भी एक बिंदु ए ले लो, पर रेखा के ऊपर मत लेना, और कहीं भी ले सकते हो, ठीक है। तो मैंने ऊपर ले लिया ए बिंदु, ठीक है। फिर दूसरे स्टेप में आपको क्या करना है, यहाँ पर रेखा के ऊपर कहीं पर भी एक और बिंदु लेनी है, जैसे कि मैंने यहाँ पर बी ले ली, आप कोई से भी नाम से ले सकती हो, ठीक है ना। उसके बाद इस ए बी को क्या कर दो, जोड़ दो। ये आपका तीसरा स्टेप हो गया, आपने इसको जोड़ दिया, ठीक है। अब आपको क्या करना है, अब आपको अपना प्रकार लेना है। प्रकार आपको चाहिए यहाँ पर और स्केल आपको चाहिए। प्रकार लीजिए, उसमें पेंसिल को फिट कीजिए, आप मेरे साथ साथ ये ड्रॉ करते रहिए ताकि कोई दिक्कत ही ना आए। तो प्रकार में पेंसिल फिट करने के बाद अब आपको क्या करना है, प्रकार को खोल लो थोड़ा सा, कितनी भी त्रिज्या का खोल लो, आपकी मर्जी है, ठीक है। अब आप क्या करो, प्रकार को रखो आप बी पर और एक ऐसे करके चाप लगा दो, ठीक है। और इसको नाम दे दो डी और इस वाले को नाम दे दो सी। प्रकार बंद मत कीजिएगा चाप लगाने के बाद, ठीक है। अब वही सेम प्रकार आप रखो ए पर, तो एक और चाप लगाओ, तो चाप ऐसे लगेगी कुछ, ठीक है। इसको नाम दे दो एफ, इसको कटिंग पॉइंट को नाम दे दो जी और इसको नाम दे दो ई, कुछ भी नाम दे सकते हो आप। यहाँ तक हो गया क्लियर। अब आपको क्या करना है, दोबारा अपना प्रकार खोलना है, ठीक है। कैसे खोलना है वो देखो, बिल्कुल ध्यान से समझना। सी पर रखो प्रकार और डी पर रखो पेंसिल, इतना खोलना है सिर्फ प्रकार, इतना। क्लियर है, खुल गया इतना प्रकार। अब आप क्या करो, उसको आपको क्या करना है, यहाँ पर रखना है जी पर, जी पर रखो और उसको यहाँ पर एक चाप लगा दो जी पर रखने के बाद, ठीक है। यही सारी चीजें आपके पास यहाँ पर लिखी हुई है, ठीक है ना। तो जी पर चाप लग, यहाँ पर चाप लगा दी। अब आप क्या करो, इसको एक नाम दे दो और इसको क्या कर दो, यहाँ पर जोड़ दो। ये आपकी बन गई समांतर रेखा एम, ठीक है। जो नाम आपके क्वेश्चन में यहाँ पर दे रखा है मैं वही नाम दे रही हूँ, एफ नाम दे रखा है आपको।
ठीक है, तो यहाँ पर आ, क्या नाम दे रखा है, एच नाम दे रखा है, तो मैं इसको नाम दे देती हूँ एच। तो ये बन गई आपकी दोनों समांतर रेखाएं। क्लियर हुआ क्वेश्चन? अभी दो क्वेश्चन और आपको दे रखे हैं, कहीं पर भी डाउट है किसी स्टेप में तो उन क्वेश्चंस में क्लियर हो जाएंगे। ये आपको सारे स्टेप्स यहाँ पर लिख के दिए हैं, वही चीज लिखी है जो हमने की। ठीक है, चलिए अभी आगे देखें तो देखो यहाँ पर आपसे क्या कह रहा है, एक रेखा मान लीजिए ए बी खींचिए और इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए। केवल पैमाना मतलब रूलर और प्रकार का प्रयोग करते हुए सी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा खींचिए। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर एक रेखा लेनी है ए बी। उन्होंने बोला मान लीजिए ए बी ली, तो मैंने यहाँ पर ए बी एक रेखा ले ली, ले ली ए बी एक रेखा। ठीक है, उसके बाद कह रहा है और इसके बाहर स्थित कोई बिंदु सी लीजिए, तो यहाँ पर मैंने एक सी बिंदु ले ली। ठीक है, अब पैमाना और प्रकार का इस्तेमाल करना है और सी से होकर ए बी के समांतर एक रेखा बनानी है। तो अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक बिंदु ले लेंगे डी, कोई सी भी। पहला स्टेप अब हमारा ये है, क्योंकि जितना हमें दिया गया था उतना तो हमने बना लिया, तो हमने यहाँ लिया डी। अब सी से क्या किया, इस डी को जोड़ दिया, जोड़ दिया। अब उठा लो आप अपना प्रकार, कितनी भी त्रिज्या का प्रकार खोल लो, तो एक चाप यहाँ पर लगा दो और सी पे रखकर एक चाप यहाँ पर लगा दो, दोनों पे लगा दो। ठीक है, नाम भी देते रहो साथ साथ, तो इसको दे दो एक्स नाम, इसको दे दो यहाँ पर वाई नाम। ठीक है, इसको डी दे, डी तो दे ही दिया, इसको ई दे देते हैं और इसको एफ दे देते हैं। ठीक है, इस कटिंग वाले को एच दे देते हैं। क्लियर है? अब दोबारा आप अपना प्रकार लीजिए और अब आपको उस प्रकार में क्या करना है, प्रकार का जो पॉइंट है वो रखिए वाई पर, ठीक है, और पेंसिल का जो पॉइंट है वो रखिए एक्स पर, और आप इतना प्रकार खोल लो, खुल गया इतना प्रकार आपका। अब आपको क्या करना है, एच पर वो प्रकार का पॉइंट रखो और यहाँ पर एक चाप लगा दो। लग गई चाप यहाँ तक, बस अब कुछ नहीं करना है। अब इसको, इस रेखा को इस बिंदु से जोड़ दो, सीधी रेखा ही बनेगी। ठीक है, क्लियर है यहाँ तक? ये बन गई आपकी दोनों समांतर रेखाएं। आप इसे कोई भी नाम दे सकते हो, मैं इसे पी क्यू नाम दे देती हूँ, आपकी मर्जी है, कोई भी दे सकते हो। अब क्लियर हो गया। अभी भी कहीं डाउट है तो अभी एक और क्वेश्चन है, उसमें भी यही करना है, तो वो भी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, करें क्वेश्चन नंबर टू। चलिए तो इसको हटा देते हैं, आप क्वेश्चन नंबर टू कर लेते हैं यहीं पर ही। तो जैसे जैसे क्वेश्चन में बोलता रहेगा वैसे वैसे हम यहाँ पर करते रहेंगे। ठीक है ना। देखो सबसे पहले क्वेश्चन रीड कर लेते हैं। कह रहा है एक रेखा एल खींचिए और एल पर स्थित किसी भी बिंदु एल पर लंब खींचिए। इस लंब रेखा पर एक बिंदु एक्स लीजिए जो एल से चार सेंटीमीटर की दूरी पर हो। एक्स से होकर एल के समांतर एक रेखा एम खींचिए। ठीक है, आपसे क्या कह रहा है, आपको एक रेखा खींचनी है एल, और उस एल पे क्या करना है, एक लंब रेखा खींचनी है। तो स्टेप बाय स्टेप करते रहते हैं। सबसे पहले एक रेखा खींच लेते हैं एल, तो ये रही मेरी वो रेखा एल।
इस पे किसी भी एक बिंदु से लंब बनाना है। तो मैंने यहाँ वो बिंदु ले ली और यहाँ लंब बना दिया। लंब का मतलब होता है कि सीधी एक रेखा। आप चाहो तो यहाँ नब्बे डिग्री का कोण भी बना सकते हो, वही एक ही बात है। ठीक है, यहाँ तक क्लियर। अब इस पे एक आपको एक्स बिंदु लेनी है इस लंब रेखा पर। लेनी कैसे है, जो एल से चार सेंटीमीटर की दूरी पे हो, तो एल से चार सेंटीमीटर। तो आप ऐसा कीजिए, जो आपका प्रकार है ना उसे चार सेंटीमीटर का खोल लो। खोल सकते हो चार सेंटीमीटर का। खोलने के बाद इस बिंदु पे, जिसको मैंने नाम दे दिया ए, ठीक है, इस पे रखो प्रकार का पॉइंट। रखा आपने यहाँ पर प्रकार का पॉइंट, यहाँ पर रखो और चार सेंटीमीटर की यहाँ पर एक चाप लगा दो और इसको नाम दे दो बी। ठीक है, थोड़ी सी छोटी लगा रही हूँ क्योंकि अभी आगे और चाप भी लगानी है, तो फिर सब चाप मिक्स हो जाएंगी। ये लगा दिया, बी नाम दे दिया। क्लियर है यहाँ तक। अब आपको क्या करना है, इस बी पॉइंट से एक समांतर रेखा बनानी है। ठीक है, अच्छा इसे एक्स नाम देना उन्होंने लिखा है तो हम एक्स ही नाम देते हैं इसको फिर। ठीक है, अब कैसे करना है देखो, फिर दोबारा प्रकार उठाओ, कितनी भी त्रिज्या का खोलो प्रकार और एक चाप यहाँ पर लगा दो, जैसे अभी ऊपर वाले क्वेश्चन में किया सेम वैसी, और ऐसी एक्स पे रखो और एक चाप यहाँ पर लगा दो। ठीक है, इसको नाम दे दो आप, कुछ भी नाम दे दो। इसको मैंने नाम दे दिया डी और ई, और इसको नाम दे दिया मैंने पी और क्यू। क्लियर है यहाँ तक। अब आपको क्या करना है यहाँ पर, अब अगला स्टेप देखिए यहाँ पर, अब आपको ई पर प्रकार का पॉइंट रखना है और डी पर पेंसिल का पॉइंट रखना है, और इतना आपको अपना क्या करना है, प्रकार खोलना है। खुल जाएगा प्रकार इतना। अब वो यहाँ पर रखो, इसको नाम एच दे दो, एच पर रखो और एक चाप यहाँ लगा दो। बस अब तो बन गया। अब यहाँ से क्या करो, अपनी सीधी रेखा खींच दो। ठीक है, ये रेखा का नाम दे दो आप एम, ये बन गई आपकी समांतर रेखा है। तो सेम क्वेश्चन नंबर वन ही है, बस उसमें उसने पता है पहले क्या बोल दिया, एक लंब बना दो और उस पे चार सेंटीमीटर का क्या कर दो, एक बिंदु ले लो एक्स, और कुछ अलग नहीं है, बाकी के सारे step same question number one की तरह है और जो हमने ऊपर समझे हैं उसी की तरह है। ठीक है, फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ लीजिएगा। हमारी ये वर्कशीट इसके साथ यहाँ पर कंप्लीट होती है। नेक्स्ट वर्कशीट हम नेक्स्ट वीडियो में समझेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इसको लाइक जरूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.